गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज जो हम लोग Ratio एंड Proportion के जो है एक्सरसाइज का कुछ प्रश्नों को सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, तो इस चैनल पर बने रहिएगा। इससे पहले बता दूं कि Ratio एंड Proportion का जो है इंट्रोडक्शन जो है वीडियो इस चैनल पे है, जाके देख सकते हैं। ठीक है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन में। दिया हुआ कि which of the following is in standard form, यानी निम्न में से जो है कौन सा standard form यानी सामान्य रूप में है। ठीक है, तो standard form का मतलब होता है कि किसी भी Ratio या फ्रैक्शन के जो है दोनों में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर मतलब अंश और हर में जो है कॉमन फैक्टर एक के अलावा कोई अन्य नहीं होना चाहिए, मतलब सबसे छोटा रूप यानी Simplest form होना चाहिए। तो इसमें से कौन सा जो है standard form में है, तो देखते हैं। ये forty nine by seventy one है, तो यह जो है किसी नंबर से जो है कटने वाला नहीं है। ठीक है, इसका एच सी एफ वन हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पर ये दो से कटने वाला है, मतलब ये जो है standard form में नहीं है। और ये भी जो है तीन से या नौ से कटने वाला है, ये भी जो है थर्टीन के टेबल में कटने वाला है। इसका मतलब standard form का मतलब होता है कि किसी भी फ्रैक्शन के जो है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर यानी अंश और हर का एच सी एफ वन होना चाहिए। ठीक है, तो क्वेश्चन इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं हम लोग। अगले प्रश्न में दिया हुआ कि जो है which of the following is not in standard form, यानी कौन सा जो है इसमें ऑप्शन में standard form में नहीं है। तो देखते हैं यहाँ पर seventy one by sixty five ये जो है नहीं कटने वाला है। ठीक है, ये standard form में है, जबकि देखिए यहाँ पे ये जो है इसके पास कॉमन फैक्टर है, मतलब ये टू के टेबल से जाने वाला है। इसका मतलब ये जो है standard form में नहीं है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। बाकी ऑप्शन को देख लेते हैं, तो ये भी जो है किसी नंबर से नहीं कटने वाला है, standard form में है, ये भी नहीं कटने वाला है, इसका मतलब ये भी standard form में है। तो इसमें से कौन सा standard form में नहीं है, तो ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है कि third proportional to nine and twelve is. Third proportional मान लेते हैं कि ये जो है नाइन ए है और ट्वेल्व बी है, तो third proportional के लिए फोर फार्मूला होता है बी स्क्वायर बटा में ए। बी स्क्वायर मतलब बी गुणे बी बटा में ए, मतलब बी जो है बी के जगह पर क्या है ट्वेल्व है, तो बारह गुणे बारह और बटा में क्या हो जाएगा ए यानी नाइन। तो अब यहाँ से देखते हैं बारह को बारह से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस बटा में नौ होगा, अगर कटाएंगे तो कितना होगा सोलह यानी सिक्सटीन। ऑप्शन नंबर किस में, तो ऑप्शन नंबर ए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिया हुआ है कि जो है the fourth proportion to three five and twenty one is, मतलब तीन पाँच इक्कीस के बाद जो ये सब प्रोपोर्शनल में है तो इसका जो है फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या होगा। तो मान लेते हैं कि जो है ए बी सी डी ये चारों जो है Proportion में रहते हैं, उस कंडीशन में फोर्थ Proportion के लिए फार्मूला यानी डी निकालना हो तो बीच वाले को जो है गुणा कर लेते हैं, ठीक है। यानी अगर चार संख्याएं Proportion में रहती है तो उसके लिए फार्मूला होता है, ठीक है, एक्सट्रीम मतलब कि product of extreme value is equal to होता है प्रोडक्ट ऑफ मीन वैल्यू। तो वहाँ से जो है मतलब बाहर वाला का गुणा हो जाता है बराबर होता है बीच वाले दोनों मान के बराबर, ठीक है, गुणा के बराबर। तो डी का वैल्यू निकालना है तब डी बराबर होता है बी गुणे सी बटा में ए होता है। यहाँ से देख लेते हैं, हमें चार चौथा चाहिए, चौथा मान लेते हैं यक्स है, ठीक है, तो बीच वाला दोनों क्या है तो ये हो जाएगा, चौथा मान लेते हैं यक्स है, ठीक है, तो ये हो जाएगा पाँच और इक्कीस ऊपर गुणा में और बटा में हो जाएगा तीन, यहाँ से तीन से ही कट जाएगा सात बार में, तो अगर इसको गुणा किया जाए तो एक्स बराबर हो जाएगा पाँच सात पैंतीस यानी थर्टी फाइव, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया हुआ है कि if A by three is equal to B by four is equal to C by seven, then find करना है हमें A plus B plus C by C. मतलब कि मान लेते हैं कि तीनों Ratio आपस में, ठीक है, तीनों फ्रैक्शन आपस में इक्वल दिया हुआ है, तो मान लेते हैं कि तीनों के बराबर कोई एक संख्या है, मतलब इसके बराबर भी के हो जाएगा, इसके बराबर भी के हो जाएगा, इसके बराबर भी के हो जाएगा। इसका मतलब तीनों जो फ्रैक्शन है उसके बराबर के मान लेते हैं। तो यहाँ से ए का वैल्यू ए बाई थ्री बराबर के होगा, तो यहाँ से ए बराबर कितना हो जाएगा, थ्री के हो जाएगा। उसी प्रकार बी बाई फोर बराबर के मानेंगे तो बी बराबर क्या हो जाएगा, फोर के हो जाएगा। उसी प्रकार सी बाई सेवन बराबर के मानेंगे तो सी बराबर कितना हो जाएगा, सेवन के हो जाएगा। तो हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है A plus B plus C by C, मतलब ए के जगह पर क्या फाइंड हुआ है यहाँ पे थ्री के, तो ए के जगह पर थ्री के लिख लेते हैं। बी के जगह पर क्या फाइंड हुआ है फोर के, तो फोर के लिख लेते हैं। सी के जगह पर क्या फाइंड हुआ है तो सेवन के, तो सी के जगह पर सेवन के लिखते हैं। और बटा में, बटा में क्या है सी है, तो बटा में सी के जगह पर सेवन के है, तो सेवन के नीचे रख लेते हैं। ऊपर वाले टोटल टर्म को जोड़ेंगे थ्री के, फोर के और सेवन के, तो ये हो जाएगा फोर्टीन के बाई सेवन के। ये अगर इसको जो है कटाएँ तो सेवन से फोर्टीन टू बार में, मतलब इसका जो है वैल्यू आ जाएगा टू, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। चलिए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया हुआ कि A by B is equal to B by C is equal to C by D, then find करना है B cube plus C cube plus D cube by A cube plus B cube plus C cube. तो हमें जो है तीनों फ्रैक्शन आपस में इक्वल है, तो इन तीनों फ्रैक्शन के इक्वल के इक्वल टू मान लेते हैं के है, यानी तीनों फ्रैक्शन किसी एक वैल्यू के के बराबर है। उस कंडीशन में जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव में निकाले हैं उसी तरह यहाँ पर भी फाइंड कर लेते हैं। तो A by B is equal to K माने हैं, तो यहाँ से ए का वैल्यू क्या आ जाएगा, बी के हो जाएगा। उसी प्रकार बी बाई सी का वैल्यू जो है के माने हैं, तो बी का इक्वल टू वैल्यू क्या हो जाएगा, सी के। उसी प्रकार सी बाई डी का वैल्यू जो है के के बराबर माने हैं, तो सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, डी के।
ठीक है। तो इन सभी वैल्यू का जो है हम लोग इसमें पुट करते हैं। अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर ए के जगह पर बी के है और बी के इक्वल टू क्या है, सी के, तो जो बी का वैल्यू हम इसमें पुट कर लेते हैं, ठीक। तो बी के जगह पर जो है सी के रख लेते हैं और बाहर में भी के है, तो यहाँ से देखेंगे तो क्या हो जाएगा, ए का वैल्यू, फिर ए का वैल्यू ये भी है, ए का वैल्यू ये भी आ सकता है, सी के स्क्वायर। उसी प्रकार सी के जगह पर क्या है तो डी के है, इस सी का जो है वैल्यू इसमें पुट करते हैं तो यहाँ से आ जाएगा, सी के जगह पर डी के रखते हैं तो सी के जगह पर डी के रखेंगे और बाहर में के स्क्वायर है, ठीक है। तो आपस में ये गुणा होके डी के क्यू बन जाएगा, क्योंकि जो है के का जो है इसमें के में गुणा होगा तो डी के क्यू बन जाएगा। मतलब ए का जो वैल्यू आया तीन टर्म आया, ए का वैल्यू बी के आया, ए का वैल्यू जो है सी के स्क्वायर आया और ए का वैल्यू जो है डी के क्यू आया। तब जो है इस वैल्यू को हम लोग, ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं हम लोग को फाइंड क्या करना है। हमें फाइंड करना है B cube plus C cube plus D cube बटा में A cube plus B cube plus C cube. तो बी के जगह पर जो है हम ये वाला वैल्यू पुट करेंगे। एक चीज़ और है, बी के जगह पर जो है हम लोग बी का जो वैल्यू है सी के बराबर है, तो इस सी का जो वैल्यू है ये वाला, ठीक है, डी के यहाँ पर पुट कर लेते हैं तो ये आ सकता है, सी के जगह पर डी के रखेंगे इंटू के, तो बी के जगह पर आएगा डी के स्क्वायर। अंडरस्टैंड। चलते हैं हम लोग इस वाले वैल्यू में पुट कैसे करेंगे। यहाँ से जो है बी क्यू है, इसका मतलब बी के जगह पर डी क्यू, सबको एक टर्म में लिख लेते हैं। तो बी के जगह पर जो है डी के स्क्वायर और टोटल पे पावर थ्री होगा, फिर प्लस सी क्यू के जगह पर, तो सी के जगह पर क्या है डी के है, तो डी के का क्यू हो जाएगा। फिर उसके बाद जो है डी क्यू है बटा में ए के जगह पर क्या रखते हैं तो डी की के का क्यू, ठीक है, और टोटल पर पावर क्या हो जाएगा क्यू, क्योंकि यहाँ पर क्यू दिया हुआ है। बी के जगह पर क्यू है तो बी के जगह पर जो है डी के के फॉर्म में हो जाएगा डी के स्क्वायर और इस पर पावर थ्री। फिर उसके बाद सी के जगह पर क्या लिखेंगे, डी के लिखेंगे, ठीक है, इसका भी क्यू क्योंकि क्वेश्चन में दे चुका है। अब यहाँ पर क्या करते हैं कि सबका वैल्यू अगर निकालें, पावर थ्री करें तो डी पर पावर थ्री और के पर पावर क्या हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, क्योंकि जो है पावर में पावर गुणा होता है। और यहाँ पर भी जो है देखते हैं डी के डी क्यू और के क्यू, यहाँ पर डी क्यू, नीचे में देखते हैं डी पर पावर थ्री और के पर पावर नाइन आ जाएगा, क्योंकि पावर में आपस में गुणा होता है। और यहाँ पर देख लेते हैं डी क्यू के पर पावर सिक्स और यहाँ पर डी क्यू के क्यू आएगा। अब यहाँ से देख लेते हैं ऊपर वाले जो है टर्म में डी क्यू जो है कॉमन दिख रहा है, तो डी क्यू को बाहर निकालेंगे, ठीक है, बचेगा अंदर में के सिक्स के पर पावर क्यू, के पर पावर जो है थ्री प्लस डी क्यू बाहर निकल गया तो इसके जगह पर वन बच जाएगा, बटा में यहाँ पर भी जो है डी क्यू कॉमन बच रहा है, ठीक है, और सबसे छोटा पावर जो है के क्यू जो है ये भी कॉमन मिल रहा है सब में, तो के पर पावर थ्री भी निकल जाएगा, यहाँ पर सिक्स बच जाएगा, क्योंकि जो है के पर पावर थ्री कॉमन अगर निकल जाएगा, इसका मतलब यहाँ पर के कितनी बार है तो नाइन बार है, और ये तीन बार निकल जाएगा तो यहाँ पर कितना बच जाएगा, छः बार बच जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं तीन बार निकल जाएगा तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, के क्यू फिर प्लस, अब यहाँ पर देखते हैं डी क्यू भी निकल चुका है और के क्यू भी निकल चुका है, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा वन। तो ऊपर और नीचे टर्म में सेम सेम यहाँ पर दिख रहा है तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बचा, डी क्यू बटा में डी क्यू और के क्यू। अगर इसको अलग अलग फाइंड करें तो डी क्यू को लिख सकते हैं डी इंटू डी स्क्वायर, फिर उसके बाद यहाँ पर भी लिख सकते हैं डी को अकेले और के क्यू इंटू डी स्क्वायर, तो डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। डी के जगह पर जो है वैसे ही रहने देते हैं और डी के क्यू के जगह पर यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ पर ए का वैल्यू है डी के क्यू, ठीक है, तो इसके जगह पर जो है इसके जगह पे ए रख लेते हैं, तो जो फाइनल मेरा वैल्यू आया डी बाई ए, ठीक है, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया हो कि Y Z ratio Z X ratio X Y बराबर दिया है one ratio two ratio के थ्री के। तो हम जानते हैं कि जो है अगर इक्वल के साइड दोनों तरफ रेशियो रहता है तो रेशियो का प्रत्येक जो टर्म होता है वह रेशियो के बाद के प्रत्येक टर्म के बराबर होता है। इसका मतलब मान लेते हैं इस रेशियो में के शामिल है, ठीक है, तो इसका मतलब हो जाएगा वाई जेड रेशियो बराबर Y Z is equal to हो जाएगा वन के, या के डायरेक्टली मान सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार जेड एक्स बराबर टू के मान लेते हैं, मतलब कि इस रेशियो में मान लेते हैं के शामिल है, ठीक है, के कोफिशिएंट कोई शामिल है। एक्स वाई की जगह पर क्या हो जाएगा थ्री के, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, फाइंड करना है एक्स बटा में वाई जेड डिवाइड वाई बटा में जेड एक्स। अगर इसको करें तो एक्स बटा में वाई जेड मल्टीप्लाई ये जो है ऊपर चला जाएगा ये नीचे, तो जेड से जेड कैंसिल हो जाएगा, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, वाई स्क्वायर, अंडरस्टैंड। या इसको अगर, ठीक है, और देखते हैं इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है एक्स वाई का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों पर पावर है तो इसको ऐसे लिखा जा सकता है। अब यहाँ पर ध्यान देते हैं, मान लेते हैं कि दोनों फ्रैक्शन में जो है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में जेड से गुणा करते हैं तो एक्स जेड और नीचे क्या बन जाएगा वाई जेड, जेड टोटल के स्क्वायर जो है पावर टू है, तो यहाँ से जेड जेड कैंसिल हो जाएगा तो इसका वैल्यू एक्स बटा में वाई ही पहले की तरह आएगा। अब यहाँ पर ध्यान देते हैं एक्स जेड के जगह पर, ठीक है, एक्स जेड के जगह पर एक्स जेड का वैल्यू रखेंगे तो एक्स जेड का वैल्यू कितना है, जेड एक्स या एक्स जेड एक ही बात है, टू के है, तो एक्स जेड के जगह पर टू को रखते हैं, ठीक है, और वाई जेड के जगह पे वाई जेड का वैल्यू के रखते हैं, ठीक है। अब यहाँ से जो है स्क्वायर करेंगे यहाँ से कैसे के कैंसिल, टू का स्क्वायर कितना होगा फोर बाई के के जगह नीचे जो है वन है तो वन का स्क्वायर वन, और ये फाइनल जो है इसका Ratio हो जाएगा फोर फोर Ratio वन, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, ऑप्शन नंबर ए में है। अब यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट में out of the ratios seven ratio twenty मतलब सात Ratio बीस, तेरह Ratio पच्चीस और सत्रह Ratio तीस और ग्यारह Ratio जो है पंद्रह, इन सब का जो है सबसे स्मॉलेस्ट कौन होगा इन सब में। तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं कि सभी Ratio का डेसिमल फॉर्म में बदलते हैं, क्योंकि जो है इस तरह से सबसे छोटा निकालना जो है ईजी रहता है। तो मान लेते हैं कि जो इसका जो है अगर डेसिमल बदले तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव होगा, तेरह बटा में पच्चीस को अगर बदलें तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट, ठीक है, फाइव टू हो जाएगा। उसी प्रकार जो है सत्रह Ratio तीस का यानी सेवनटीन Ratio थर्टी का जो अगर बदलें तो जीरो पॉइंट, ठीक है, फाइव सिक्स के करीब होगा। फिर उसके बाद ग्यारह Ratio पंद्रह का अगर बदलें तो ये आ जाएगा जीरो दशमलव, ठीक है, सेवन थ्री के आसपास आएगा, ठीक। तो सबसे छोटा Ratio कौन सा दिख रहा है, तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव, इसका मतलब सेवन Ratio ट्वेंटी, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर बी में है। यहाँ पर दिया होगा the mean proportion between forty five and a certain number is three times the mean proportional between five and twenty two. तो mean proportion क्या होता है, तो मान लेते हैं ये ए है ये बी है, तो mean proportion के लिए फार्मूला होता है, हम जानते हैं रूट ओवर ए बी होता है। तो इसका जो है mean proportion निकालेंगे तो क्या बनेगा, रूट ओवर पाँच गुणे बाईस, यानी क्या बन जाएगा ये रूट एक सौ दस बन जाएगा। उसी प्रकार मान लेते हैं कि जो है mean proportion बिटवीन मतलब फोर्टी फाइव और एक सर्टेन नंबर मान लेते हैं यक्स है, तो इनके बीच का mean proportion क्या हो जाएगा, तो root over forty five into x, ठीक है, यानी फोर्टी फाइव यक्स हो जाएगा। अब क्या बोल रहा है, इनका जो mean proportion होगा इसके mean proportion से तीन गुना है, यानी थ्री टाइम्स है। इसका मतलब कि रूट फोर्टी फाइव जो यक्स होगा इसका mean proportion जो होगा वह तीन गुना किसके होगा, तो वन हंड्रेड टेन के जो है मतलब इसके mean proportion का तीन गुना हो जाएगा। तो दोनों तरफ स्क्वायरिंग करेंगे तो ये रूट हट जाएगा, तो ये फोर्टी फाइव हो जाएगा और ये तीन का स्क्वायर नौ गुणे और ये क्या बन जाएगा एक सौ दस। यहाँ से देख लेते हैं, नौ से ये कट जाएगा पाँच बार में और पाँच से कट जाएगा ये बाईस बार में, तो एक्स इज इक्वल टू कितना होगा ट्वेंटी टू, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी में होगा, यानी सर्टेन नंबर जो आएगा ट्वेंटी टू के बराबर आएगा। अब देखते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन में बोल रहा है कि if the mean proportional between x and y is n times the third proportional, ठीक है, then ratio निकालना x is x ratio y क्या होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है n square ratio one, option number B में दिया हुआ है वन Ratio N square, option C में दिया कि एन पर पावर जो है two by three ratio one, option D में दिया हुआ कि वन Ratio एन पर पावर टू बाई थ्री। इनमें से कौन सा होगा, तो चलिए देखते हैं हम लोग इसको बनाते हैं। तो mean proportion एक्स वाई का क्या हो जाएगा, रूट ओवर एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। और थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होता है, जैसे मान लेते हैं कि कोई प्रोपोर्शनल ए बी है, इसके लिए फार्मूला हो जाएगा mean proportion के लिए रूट ओवर ए बी। अगर यही जो है नंबर है इसका third proportion निकालना होता है तो इसके लिए फार्मूला होता है बी स्क्वायर बटा में ए, मतलब कि इसका जो है थर्ड प्रोपोर्शनल निकालते हैं तो क्या बन जाएगा, वाई स्क्वायर बटा में एक्स, ठीक है। और क्वेश्चन में बोल रहा है कि इनका जो mean proportion होगा वह एन टाइम्स होगा किसके, third proportion के, मतलब कि इनका एन गुना होगा। एन गुना ऐसे लिख लेते हैं। अब क्या कर लेते हैं कि इधर रूट है, इधर जो है बिना रूट का है, तो रूट को हटाने के लिए हम लोग स्क्वायर करते हैं। तो स्क्वायर ऑन बोथ साइड करेंगे, मतलब इधर भी स्क्वायर करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, तो ये बन जाएगा एक्स वाई और यहाँ पर हो जाएगा एन स्क्वायर और वाई पर पावर क्या बन जाएगा फोर बटा में एक्स स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। और ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक्स जो है इधर जाएगा, वाई नीचे साइड में ला देते हैं, तो एक्स स्क्वायर इधर जा करके एक्स में गुणा हो जाएगा, एन स्क्वायर वाई पर पावर फोर ऊपर है और वाई जो है इधर नीचे आएगा, ठीक है। तो एक वाई से एक वाई कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब इधर बच जाएगा एक्स क्यू बराबर एन स्क्वायर इंटू यहाँ पर बन जाएगा वाई क्यू, ठीक है, क्योंकि जो है ऊपर चार गो वाई है नीचे एक गो है, तो एक वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ से जो है एक्स क्यू और इधर से वाई इधर चला आएगा, ठीक है, एक्स क्यू बटा में वाई क्यू बराबर हो जाएगा एन स्क्वायर, नीचे जो है कुछ नहीं है तो वन मान लेते हैं। अब यहाँ से दोनों तरह से क्यूब रूट करते हैं, क्यूब रूट का मतलब कि जो है घनमूल निकालेंगे तो एक्स बटा में वाई बचेगा और यहाँ से क्यूब रूट करेंगे, ठीक है, क्यूब रूट ऐसे करेंगे तो एन स्क्वायर का, ठीक है, बटा में वन, वन का क्यूब रूट वन ही हो जाएगा। अब यहाँ से ध्यान देते हैं एक्स बटा में वाई, क्यूब रूट का मतलब होता है पावर क्या हो जाएगा वन बाई थ्री, मतलब एन पर पावर टू पहले से है और इस पर पावर क्या हो जाएगा, क्यूब रूट करेंगे तो वन बाई थ्री हो जाएगा बटा में वन, तो एक्स बटा में वाई एन पर पावर क्या हो जाएगा, अगर पावर में पावर रहता है तो गुणा हो जाता है, यानी टू बाई थ्री हो जाएगा बटा में वन। जो Ratio आएगा इनका Ratio एक्स Ratio वाई का, तो ये Ratio में एन पर power two by three ratio one हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर सी में है। अब यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन में दिया हुआ कि जो है इस Ratio में प्रत्येक टर्म में क्या जोड़ा जाए, ठीक है, what must be added to each term of the ratio forty nine ratio sixty eight so that is it becomes three ratio four, मतलब उनचास और Ratio जो है अनुपात अड़सठ में क्या जोड़ा जाता है दोनों में, कि यह Ratio जो है तीन Ratio चार बन जाएगा। मतलब मान लेते हैं कि ऑप्शन नंबर एक लेकर चलते हैं बाई ऑप्शन से, तो ग्यारह जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा साठ, और इसमें ग्यारह जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा उन्नासी, जो कि जो है नीचे में चार का जो है मल्टीपल नहीं दिख रहा है, क्योंकि हमें Ratio जो है नीचे चार लाना है ऊपर थ्री लाना है, तो इसका मतलब ये नहीं बनना है, तो ऑप्शन नंबर ये नहीं होगा। फिर इसका बी को लेते हैं तो बी को जो है ऊपर में जोड़ेंगे फिफ, ठीक है, तो फिफ्टी नाइन हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, ठीक है, सेवेंटी एट हो जाएगा। तो नीचे जो है फोर के टेबल से कटने वाला नहीं होगा, ना ही ऊपर से कटने वाला थ्री के टेबल से, क्योंकि जो है ऊपर Ratio लाना है थ्री और नीचे लाना है फोर, तो ये भी नहीं होगा। सेवन को देख लेते हैं, तो सेवन अगर ऊपर में जोड़ा जाए तो फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, जो कि थ्री का टेबल नहीं, मतलब कि मल्टीपल नहीं है। और सेवन इसमें जोड़ा जाएगा तो ये जाएगा सेवेंटी फाइव, जो कि फोर का मल्टीपल नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा बचेगा, डी। अगर इसको जो है फाइंड करना है तो देख लेते हैं, तो डी एट को जोड़ेंगे ऊपर में कितना हो जाएगा फिफ्टी सेवन, और नीचे क्या हो जाएगा सेवेंटी सिक्स, इसमें एट जोड़ेंगे तो ये कट जाएगा नाइनटीन के टेबल से थ्री बार में, और इन नाइनटीन के टेबल से फोर बार में, तो इसका मतलब ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान देते हैं, दिया कि एक्स वैरीज एज वाई, फिर बोल रहा है कि x is equal to eight when y is equal to fifteen, मतलब एक्स का वैल्यू आठ होगा जब जो है वाई का वैल्यू भी पंद्रह होगा। उसी प्रकार जो है हमें एन का एक्स का वैल्यू निकालना है जब वाई का वैल्यू जो है टेन हो जाएगा। तो ये एक्स वेरी कर रहा है वाई का मतलब ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वाई के, तो जब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है तो उस कंडीशन में हमेशा जो है ए बाई बी के फॉर्म में मतलब एक्स बटा में वाई होता है, ठीक है। तो जब एक्स का वैल्यू आठ है उस कंडीशन में जो है वाई का वैल्यू पंद्रह है, ठीक है। तो वाई का वैल्यू टेन होगा तो एक्स का वैल्यू निकालना है, तो उस कंडीशन में डायरेक्टली हम लोग मान लेते हैं यहाँ पर जो है ए मान लेते हैं, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में क्या करते हैं हम लोग, डायरेक्ट जो है एक्स बाई वाई हो जाता है, तो यहाँ से ए बाई टेन हो जाएगा, यहाँ से निकाल सकते हैं। ये फाइव के टेबल से थ्री बार में, फाइव के टेबल से टू बार में, ए बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो सिक्सटीन बाई थ्री, तो यहाँ से इसको मिक्स फ्रैक्शन में बदलेंगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, वन ऊपर थ्री नीचे, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर डी में है। क्वेश्चन नंबर तेरह में देखते हैं क्या कह रहा है। यह कि एक रेस में जो है रवि जो है पाँच किलोमीटर जो है बीस मिनट में कवर करता है, तो वह सौ मिनट में कितना कवर करेगा डिस्टेंस। तो ये जो है डायरेक्टली जो है ये inverse proportion में वेरी करेगा। तो डायरेक्टली हम लोग यहाँ पर बिना बनाए जो है इस सवाल को सोल्यूशन कर सकते हैं। देखते हैं यहाँ पर बीस मिनट में ये पाँच किलोमीटर जा रहा है, तो सौ मिनट में कितना जाएगा, तो देख लेते हैं। समय यहाँ पर बीस मिनट दिया हुआ है, यहाँ पर सौ मिनट दिया हुआ है, इसका मतलब समय का जो है ये पाँच गुना दिया हुआ है, तो इसलिए डिस्टेंस भी कि-, कितना कवर करेगा, तो पाँच गुना कवर करेगा, यानी फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव डायरेक्ट इसका ऑप्शन हो जाएगा डी। इसको बनाते समय तो हम लोग स्पीड इंटू, ठीक है, time बराबर डिस्टेंस इस पर भी बना सकते हैं, ठीक है। स्पीड बराबर क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाई time, इस फार्मूले पर भी बना सकते हैं। स्पीड निकाल करके यहाँ से जो है डिस्टेंस निकाल सकते हैं, ठीक है।
चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर इसका स्पीड निकालें तो डिस्टेंस पाँच किलोमीटर है और time कितना है, बीस मिनट है, मतलब ये हो जाएगा किलोमीटर पर मिनट। हमें जो डिस्टेंस निकालना है कितने मिनट में, ठीक है, सौ मिनट में। तो स्पीड इंटू क्या होता है, time होता है। तो स्पीड कितना है, फाइव बाई ट्वेंटी, और इस time कितना दिया हुआ है, सौ मिनट। तो ये बीस से पाँच बार में कितना आएगा, पच्चीस किलोमीटर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में दिया हुआ कि forty metre, forty five metre of an uniform rod weight one seventy one K G, what will be weight of twelve metre of same rod. तो ऐसे क्वेश्चन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है, या इसको जो है हम लोग Unitary method द्वारा भी निकाल सकते हैं। तो Unitary method जैसे मान लेते हैं कि जो है पैंतालीस मीटर का वेट इतना है, हमें जो है वेट पूछा है, तो एक मीटर का वेट दिखा निकाल लेते हैं। तो एक मीटर का वेट कितना हो जाएगा, one seventy one by forty five K G, ठीक है। हमें बारह मीटर का चाहिए तो बारह से इसमें गुणा कर लेते हैं। तो यहाँ से ये नाइन बार में, नाइन से फाइव बार में, और नाइन से ये कितने बार में जाएगा, ठीक है, नाइनटीन बार में। अब यहाँ से जो है कटने वाला नहीं है तो गुणा कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस कम उन्नीस, तीन बाईस। अब पाँच से इसको भागा करेंगे तो पाँच चौके बीस, पाँच पच्चीस, और बचेगा तीन दशमलव छः, ठीक है, इतना के जी आएगा बारह मीटर का वेट। तो ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर डी में होगा। कि price of M articles is N, what is the price of five articles. Simple सा है, यानी एम आर्टिकल का प्राइस एन दिया हुआ है, तो एक आर्टिकल का मान लेते हैं कि प्राइस कितना हो जाएगा, तो टोटल प्राइस एन है और एम आर्टिकल है, तो एम आर्टिकल नीचे आ जाएगा क्योंकि एक आर्टिकल का पूछा गया, तो फाइव आर्टिकल का कितना हो जाएगा, तो फाइव से गुणा कर लेंगे, ठीक है, तो यानी आंसर हो जाएगा फाइव एन बाई एम, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर ए में है। यहाँ पर दिया गया है कि a piece of work can done by thirty six men in twenty five days, then fifteen men can do the do the same work in. मतलब कि किसी कार्य को छत्तीस आदमी जो है पच्चीस दिन में करते हैं, तो पंद्रह आदमी जो है इसे इसी काम को जो है कितने दिन में करेंगे। तो सिंपल सा हम लोग जानते हैं कि total work is equal to होता है मैन गुणे डे, ठीक है, मैन गुणे डे होता है। इसका मतलब कि टोटल काम निकालना होगा तो छत्तीस आदमी करते हैं पच्चीस दिन में, तो ये टोटल काम हो जाएगा। अगर एक आदमी को करना पड़ जाएगा, ठीक है, टोटल छत्तीस आदमी मिल के पच्चीस दिन में काम करते हैं, अगर एक आदमी को करना पड़ जाएगा तो दिन जो है ज़्यादा लग जाएगा, इसलिए टोटल काम इतना हो जाएगा। अब इसी काम को कितने आदमी कर, करते हैं, तो पंद्रह आदमी करते हैं, तो पंद्रह आदमी जो है से भागा कर लेते हैं, क्योंकि जो है ये डाइवर्ट हो जाएगा, तो यहाँ से जो है भागा दे देंगे, ठीक। तो यहाँ से जो है ये जितने भी मैन एंड वर्क का जितने भी क्वेश्चन होते हैं ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। तो अब यहाँ से क्या कर लेते हैं, मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं तो पाँच से ये तीन बार में, पाँच से ये पाँच बार में, और तीन से ये कितने बार में, में कितने बार में, बारह बार में, तो कितना हो जाएगा सिक्सटी। तो पंद्रह आदमी जो है कितने दिन में काम करेंगे, तो सिक्सटी डेज में, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें है, तो ऑप्शन नंबर बी में है। अब यहाँ पर ध्यान देते हैं, दिया कि पचपन यानी fifty five cows can graze a field in eight days, how many cows will graze the same field in ten days. पचपन गाय जो है एक खेत को आठ दिन में चरती है, चर सकती है, तो कितने गाय जो है मिल करके इसी खेत को जो है दस दिन में चर सकती है। तो सिंपल सा ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो डायरेक्टली जो है क्या करेंगे हम इसको टोटल वर्क पे ही बनाएंगे। तो टोटल वर्क क्या होता है, अगर मान लेते हैं कि जो है पचपन गाय आठ दिन में चर सकती है तो एक गाय को चरना रहेगा तो दिन ज़्यादा लगेगी, इसका मतलब कि एक गाय को चरने के लिए इतना काम हो जाएगा, ठीक है, fifty five by multiply eight. अब इसी को जो है दस दिन में चरना है तो नंबर ऑफ काउ निकालना रहेगा, तो टेन दिन में चरना है तो टेन से क्या कर लेंगे हम, डिवाइड कर लेंगे, तो दो से ये पाँच बार में, दो से ये चार बार में, और पाँच से ये ग्यारह बार में, टोटल कितना हो जाएगा अगर मल्टीप्लाई करें तो ग्यारह से फोर में फोर्टी फोर, ठीक है, इलेवन से फोर, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अब देखते हैं जो है क्वेश्चन नंबर अठारह में, अठारह में क्या कह रहा है कि the cost of twenty four oranges be seventy two, then the cost of one twenty oranges is, मतलब कि चौबीस संतरों का दाम दे चुका है बहत्तर, तो हमें जो एक सौ बीस संतरों का निकालना है। तो सिंपल डायरेक्टली अगर देखें तो चौबीस संतरों का दाम बहत्तर रुपया दिया, इसका मतलब कि ये तीन गुना है। उसी प्रकार एक सौ बीस का संतरे का जो है दाम पूछा है तो डायरेक्टली तीन गुना हो जाएगा, ठीक है, तीन का गुणा किया करेंगे तो किसमें हो जाएगा, एक सौ बीस से तीन में तीन सौ साठ, जो कि ऑप्शन नंबर किसमें होगा, बी में होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में देखे जाए, how many sacks are required for filling one thousand twenty six K G of rice if each sack is filled with one fourteen K G of rice. इस प्रश्न में बोल रहा है कि जो है कितने बोरी जो है होंगे जिसमें जो है चावल जो है एक हज़ार छब्बीस के जी भरा जा सकता है, ठीक है, और बोल रहा है कि ईच सैक मतलब कि एक बोरी में जो है एक सौ चौदह के जी भराया जा रहा है, तो हमें जो है बोरी का संख्या पूछा है, मतलब कि नंबर ऑफ सैक पूछा है। तो सिंपल सा टोटल क्वांटिटीज यानी इतना है एक हज़ार छब्बीस के जी है, और एक के एक जो है बोरी में कितना वेट है तो एक सौ चौदह है, ठीक है। अगर इसको डिवाइड किया जाए तो नाइन बार में होगा, जो कि ऑप्शन नंबर किस में होगा, तो डी में होगा। इस टाइप का देखते हैं last question, six men can completed a piece of work in twenty days, in how many days will eight men complete the same piece of work. मतलब छः आदमी जो है एक काम को जो है बीस दिन में पूरा करते हैं, तो कितने आद-, कितने दिनों में जो है आठ आदमी कंप्लीट कर लेंगे। तो सिंपल सा ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो हम लोग जो है टोटल वर्क निकालते हैं, तो टोटल वर्क क्या हो जाएगा, मैन गुणे डे, तो छः आदमी जो है बीस दिन में गुणा कर बीस दिन में पूरा करते हैं, तो ये टोटल वर्क हो गया। अब इस टोटल वर्क को कितने आदमी करेंगे, तो आठ आदमी, तो आठ से भागा दे देंगे, ठीक है। तो दो से ये चार बार में, दो से ये तीन बार में, और चार से ये कितने बार में, पाँच बार में। तो देखते हैं ऊपर से गुणा करेंगे तो ये पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह दिन होगा यानी फिफ्टीन डेज होगा।
आठ आदमी जो है पंद्रह दिन में पूरा करते हैं। I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, ठीक है। इस चैनल पर जो है आप बने रहिएगा, ठीक है। Like comment share and subscribe जरूर करिएगा। Thank you, जय हिंद।